दोस्तों नमस्ते, स्वागत है आपका अपने YouTube channel stock market का XYZ में। दोस्तों आज के वीडियो में जो है हम UVSL का जो शेयर है दोस्तों उसकी बात करेंगे। दोस्तों बहुत सारे हमारे जो व्यूवर हैं उनकी ये क्वारी आ रही है कि सर हम जो है इस शेयर में जो है अब भी जो है परचेजिंग और सेलिंग जो है नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि दोस्तों अभी ये कंपनी जो है डीलिस्टिंग नहीं हुई है, इसका जो है इन्होंने लेटर जो है बीएसई एनएसई को लिखा है, तो हम दोस्तों हम उसकी भी बात करेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ आप सबसे पहले देख सकते हैं कि जो है इसमें जो है आपको ट्रेडिंग होती हुई नजर आएगी, दोनों साइड आपको जो है ऑर्डर लगे हुए नजर आएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग बीस पैसे पे अट्ठाईस सौ साठ ऑर्डर, लगभग आठ करोड़ छप्पन लाख पैंसठ हज़ार छः सौ बासठ क्वान्टिटी के। और अगर आप यहाँ पे सेल की साइड आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग पच्चीस पच्चीस पैसे पे एक सौ तिरसठ ऑर्डर लगे हुए हैं और जो तीस पैसे पे जो है पाँच सौ बाईस ऑर्डर जो है लगे हुए हैं। अगर दोस्तों आप नीचे आएंगे यहाँ देख सकते हैं इजीली कि लास्ट ट्रेडेड क्वांटिटी यहाँ पर फिफ्टी फाइव थाउजेंड की जो है दोस्तों नज़र आएगी। ये जो आप भी दोस्तों चार नज़र आ रही है आपको। तो दोस्तों इसमें जो है परचेजिंग और सेलिंग जो है अभी चल रही है, अभी जो इसमें ये चीज़ें जो स्टॉप नहीं हुई है। और दोस्तों मैंने जो इसमें एक ऑर्डर लगाया था वैसे आपको दिखाने के लिए, तो वो दोस्तों इजीली जो है एग्जीक्यूट हो रहे हैं, मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑर्डर जो है इजीली एग्जीक्यूट हो रहे हैं, तो इसमें ऐसा कोई भी इशू नहीं है। शेयर जो है अभी जो है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से जो है ट्रेड कर रहा है। हालांकि दोस्तों रिस्क की स्टॉक है, आपको पता है, डीलिस्टिंग के लिए भी जो है इसका जो है लेटर लिखा है जिसके मैं आगे आपसे बात करूँगा। तो आप जो है इसमें investment जो है बहुत सोच समझ के करें और जो है बहुत कम पैसों के साथ जो है करें अगर आप करना चाहते हैं तो। तो दोस्तों आप बात आते हैं, आप बात करते हैं इसकी जो डीलिस्टिंग की है उसकी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो UVSL के जो है वाइस प्रेसिडेंट और कंपनी सेक्रेटरी है, उन्होंने जो है एनएसई और बीएसई दोनों को लिखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं delisting of security and cancellation of share capital in presence of resolution plan approved by honourable NCLT vide order passed on six May 2020। तो सिक्स मई 2020 को जो N S C, N C L T ने जो इसका रेजोल्यूशन प्लान जो अप्रूव किया था, उससे उसको जो इम्प्लीमेंट करने के लिए दोस्तों इन्होंने जो है डिलिस्ट करने के लिए सिक्योरिटी को जो है इन्होंने लेटर लिखा है यूवीएससी से। तो यूवीएससी ने इनको बीएसई और एनएसई को, और दोस्तों मोस्टली जो है इन्होंने दो चीज़ उसमें बोला है, the security of the company shall stand delisting from all stock exchange. तो आल स्टॉक एक्सचेंज से इसको तुरंत जो है स्टैंड मतलब तुरंत प्रभाव से जो है इसको डिलिस्ट किया जाए। और जो entire pre C R P paid up capital of the company including equity share and preference share stand cancelled, तो उनको वो भी जो स्टैंड कैंसिल माने जाए विदाउट एनी पे आउट, उसका कोई भी पे आउट नहीं दिया जाएगा। And the face value of this share shall be transferred, और जो इन शेयर की दोस्तों फेस वैल्यू है वो जो है कैपिटल रिजर्व जो है कंपनी इसमें कंपनी के में जो है प्रोवाइड किया जाए। लेकिन दोस्तों ये सारी चीज़ें ऐसी नहीं होगी, क्योंकि दोस्तों अभी ये जो है सिर्फ जो है इन्होंने इन चीज़ों की जो बीएसई और एनएसई जो है दरख्वास्त की है कि सर, कि सर आप जो है हमारा ये ऐसे ऐसे कीजिए और जो इनकी जो वैल्यू बनती है वो हमारे जो है अकाउंट में ट्रांसफ़र कीजिए। तो दोस्तों वो रिक्वेस्ट की है, यहाँ पे आप देख सकते हैं you are requested to kindly on accrued approval for delisting. तो उनको डीलिस्टिंग के लिए अप्रूवल देने के लिए जो है बोला है एनएससी बीएसई से। लेकिन दोस्तों ये ऐसा नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों जो एनएससी और बीएसई है वो जो है इसमें जो शेयर होल्डर है उनका ध्यान जरूर रखेंगे। उसके बाद ही कोई दोस्तों जो है वो इसमें जो है फाइनल डिसीजन लेंगे, क्योंकि वो दोस्तों इनसे पूछेंगे कि जो आपके शेयर होल्डर है, इन्वेस्टर हैं, उनका क्या है, उनके बारे में आपने क्या सोचा है, आगे फ्यूचर में क्या सोचा है, कभी ये कभी ये जो है रिलिस्ट जो है कंपनी हो सकती है अगर आप इसको डिलिस्ट कर रहे हैं, इसका जो है सारा प्लान जो है इम्प्लीमेंट होने के बाद कितना क्या उसमें प्रोसेस लग सकता है। क्योंकि दोस्तों एनएससी और बीएसई की जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो शेयर होल्डर है उनके हितों का जो है ध्यान रखना है, क्योंकि दोस्तों वो कोई भी ऐसा डिसीजन नहीं लेंगे जो कि जो इन्वेस्टर होते रहे तो उनको जो है कुछ इफेक्ट हो। तो दोस्तों जब भी वो कोई फाइनल डिसीजन लेंगे तो उससे पहले जो है वो आप जो हम रिटेल इन्वेस्टर हैं हमारा ध्यान जरूर रखेंगे। इसके अलावा दोस्तों एक बात और है कि ये जो है जब तक ये अप्रूव्ड नहीं होगा तब तक जो है आपको इस शेयर में जो है प्रॉपर ट्रेडिंग जो नज़र आएगी। और आप देख सकते हैं लगभग आज भी जो लो है, जब तक जब भी मैं वीडियो बना रहा हूँ लगभग चार करोड़ के आसपास जो है शेयरों की क्वांटिटी जो है इस शेयर में जो है ट्रेड हो चुकी है। तो दोस्तों जब तक ये इसका जो है डीलिस्टिंग का जो है एनएससी जो है बी एनएससी और बीएसई जो है अप्रूवल नहीं देंगे तब तक दोस्तों आपको इस शेयर में जो है प्रॉपर ट्रेडिंग नज़र आएगी। उसके बाद जो है जब वे अपने इस पर सहमति दे देंगे तो ये डीलिस्ट हो जाएगा, फिर जो है आप इसमें जो है कोई ट्रेडिंग वगैरह नहीं कर सकते। उससे पहले हालांकि ये फाइनल हो जाएगा कि जो शेयर होल्डर उनको कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा। हालांकि कंपनी ने तो विदाउट एनी पे आउट के लिए बोला है, लेकिन दोस्तों मुझे नहीं लगता कि ये सब हो पाएगा, क्योंकि आखिरी फैसला जो है एनएससी और बीएसई के हाथ में कि वो इस पर क्या डिसीजन लेते हैं। और जहाँ तक ऐसी जो अथॉरिटी होती है वो हमेशा जो है जो शेयर होल्डर है उनके बारे में ज़रूर सोचती है, उसके बाद ही कोई फाइनल डिसीजन लेती है। तो दोस्तों कब ये रिलीज होगा उसके बारे में आगे जब भी कोई न्यूज़ आएगी तो आपको बताया जाएगा। तो फिलहाल आपको इसके बारे में ये बोलना है क्योंकि डीलिस्टिंग के लिए इसके जो है लिख दिया है। अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो बहुत कम अमाउंट के साथ करें, ताकि जो है बाई चांस जो इन्होंने बोला है अगर वो एज इट इज़ अप्रूव्ड हो जाता है तो आपको ज़्यादा नुकसान ना उठाना पड़े, या तो फिर आ, अगर बहुत ऊपर है तो आप जो है इसमें जो वेट कीजिए। अगर नया कोई फ्रेश बॉइंग करनी है तो मेरे ख्याल से आपको जो है अभी अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि रिस्क बहुत है, डिलिस्ट के लिए लिखा है दोस्तों। लेकिन बाकी आपकी मर्जी, पैसा आपका है तो फाइनल डिसीजन आप ही का होना चाहिए। और जो हम इस चैनल में बताते हैं वो सिर्फ एजुकेशन नॉलेज पर्पज़ के लिए ही है। धन्यवाद।